मेरे प्रिय सब्सक्राइबर्स व व्यूअर्स, सबसे पहले तो आप सबको हमारी तरफ से azaadi के 75 वर्ष पूरा होने की खुशी में हार्दिक बधाई। आज जब मैं यह रेसिपी बना रही थी जो कि 15 अगस्त स्पेशल है, मुझे अपने बचपन के दिनों की याद आ गई कि कैसे हमारे स्कूल में 15 अगस्त मनाने की तैयारियां चलती थी और हम सब बच्चे इस azaadi के पर्व को मनाने के लिए रंगारंग कार्यक्रम में प्रस्तुति देने के लिए 7-8 दिन पहले ही लग जाते थे और एक दिन पहले अपनी स्कूल यूनिफॉर्म को धोना, प्रेस करना व अपने शूज़ पर पॉलिश करना व अपनी मम्मी को कहना कि हमें सुबह टाइम से उठा दें ताकि स्कूल यूनिफॉर्म पहनकर तैयार होकर टाइम से स्कूल पहुंच सकें। और हमारी मम्मी भी हमारा पूरा साथ देती थी। स्कूल पहुंचने पर वहां का देशभक्ति माहौल देखकर हम सब बच्चों को बहुत खुशी होती थी। क्या आप सब अभिभावकों को भी अपने बच्चों को 15 अगस्त की तैयारी में सहयोग देना पड़ता है? देना भी चाहिए, क्योंकि हमें ही तो उन्हें हमारे देश के राष्ट्रीय पर्वों का महत्व सिखाना है। मैं तो यही कहूँगी कि हमें हमारे देश के राष्ट्रीय पर्वों को भी बिल्कुल और पर्वों की तरह मनाना चाहिए, क्योंकि खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं। इसलिए आज हम आप सबको सिखाने जा रहे हैं 15 अगस्त स्पेशल Paneer Tiranga mithai. यह mithai स्वादिष्ट होने के साथ साथ healthy भी है, पर आज यह mithai आपको देशभक्ति का एहसास भी जरूर करवाएगी। तो प्लीज इसे अपने परिवार व बच्चों के साथ मिलकर जरूर बनाएं। भारत देश की स्वतंत्रता को 75 वर्ष पूरे हो चुके हैं और इस बार हमारे देश में हर घर tiranga फहराने का अभियान चल रहा है, तो भला हम कैसे पीछे रह सकते हैं। तो आज हम इस राष्ट्रीय पर्व के शुभ अवसर पर आप सबको सिखाने जा रहे हैं Paneer Tiranga mithai. यह mithai इतनी स्वादिष्ट व healthy है कि आप सबके मन को भा जाएगी। Paneer Tiranga mithai के लिए मेन इंग्रेडिएंट्स कौन कौन से चाहिए एक बार देख लीजिए। यहाँ पे मैंने 400 ग्राम Paneer ले लिया है, saffron को मैंने दूध में भिगो दिया है, काजू की कतरन ली है, पिस्ता की कतरन ली है मैंने यहाँ पर, और मिश्री पाउडर लिया है, इलायची पाउडर लिया है और यहाँ पर मैंने बादाम की कतरन ली है। Paneer Tiranga mithai के लिए जो हमने Paneer लिया है उसको छोटे छोटे पीसेज में हम काट लेंगे। अब हम इस Paneer को कट कर लेंगे पीसेज में, छोटे छोटे पीसेस में हमें कट करना है। चाहे तो आप ग्रेट भी कर सकते हैं इसे। अब हम इस साइड से भी इसको कट कर लेंगे।
Paneer Tiranga mithai के लिए हमने Paneer को छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। अब इसे हम मिक्सी के जार में ग्राइंड कर लेंगे। अब हम Paneer के पीसेस को मिक्सी के जार में डाल देंगे धीरे धीरे करके, क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना है अच्छी तरह से। अब जो Paneer के पीसेस को हमने मिक्सी के जार में डाला है इसे ग्राइंड कर लेंगे, लेकिन ग्राइंड हमें रुक रुक कर करना है, पल्स मोड पर, हमें कंटिन्यू नहीं करना। मिक्सी के जार में हमने Paneer को ग्राइंड कर लिया है। एक बार दिखा देती हूँ मैं आपको किस तरह से ग्राइंड हुआ है। देखिए, बिल्कुल बारीक ग्राइंड करना है हमें। अब हम paneer Tiranga mithai बनाना स्टार्ट करेंगे। पहले इंडक्शन को ऑन कर देंगे। कढ़ाई हमने रख दी है और कढ़ाई गर्म होने से पहले ही हमें इसमें Paneer डाल देना है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये mithai बहुत ही अच्छी बनेगी, सबको पसंद आएगी। healthy भी है, tasty भी है। अब हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। अब हम इसमें मिश्री पाउडर भी डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनने वाली mithai है, जल्दी भी बन जाएगी बहुत और सबको पसंद आएगी। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसको। और अब ये मिश्री जो पाउडर है वो पानी छोड़ेगा इसमें, तो उसको बिल्कुल पानी सूख जाए अच्छी तरह से मिश्री पाउडर का, तब तक इसे हम चलाते रहेंगे। इस मटेरियल को चलाते हुए हमें 4-5 मिनट हो चुके हैं। मिश्री पाउडर जो था उसका पूरा पानी सूख चुका है, Paneer ने सूख लिया है। अब ये दानेदार बन चुका है Paneer बिल्कुल हमारा कलाकंद की तरह। अब इसमें हम इलायची पाउडर डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे। इसका फ्लेवर भी इसमें बहुत अच्छा आएगा। भाई राष्ट्रीय पर्व पर ये mithai बना रहे हैं तो स्पेशल तो होनी ही चाहिए। बस हम इंडक्शन को ऑफ कर देंगे। हमने paneer Tiranga mithai को ट्रे में सेट कर लिया है। अब इसे हम गार्निश कर लेंगे। हमारी 15 अगस्त paneer Tiranga mithai बनकर तैयार है। हमने इसे गार्निश कर लिया है। आ रहा है ना मुंह में पानी, तो जल्दी से बनाइए इसे और पूरे परिवार को खिलाइए। पूरा परिवार आपकी तारीफ किए बिना नहीं रह सकेगा।
हमने 15 अगस्त स्पेशल Paneer Tiranga mithai को दूध में भीगे केसर से, काजू व बादाम व पिस्ता की कतरन से गार्निश कर दिया है। आप अपने हिसाब से गार्निश कर सकते हैं, पर प्लीज़ आप आर्टिफिशियल रंगों का यूज़ ना करें, वे हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं। हमने Paneer Tiranga mithai को 1 घंटे फ्रिज में रख दिया था, ये सेट हो चुकी है। अब हम इसे कट कर लेंगे। हमने Paneer Tiranga mithai को इस तरह से सर्व किया है। आप अपने हिसाब से इसे सर्व कर सकते हैं। यह mithai सच मानो तो बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। इसे आप जन्माष्टमी पर भी बना सकते हैं और कभी भी मन करे इसे बनाकर खा सकते हैं। आप इस Paneer Tiranga mithai को 6-7 दिन तक फ्रिज में रखकर यूज कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी, न तो चाशनी बिगड़ने का डर, इसे कोई भी आसानी से बना सकता है। मुझे पूरा भरोसा है कि आप सबको हमारे राष्ट्रीय पर्व, वह भी azaadi के 75 वर्ष पूरे होने के शुभ अवसर पर यह mithai पसंद आ रही होगी। तो प्लीज़ इसे आप लाइक करें व मेरे वीडियो को शेयर करें व कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप इसे किस किस अवसर पर बनाने वाले हैं। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।